हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Yamaha R15 के 2024 मॉडल के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको पता है Yamaha एक इंडियन मार्केट में ऐसा ब्रांड है जो कि टाइम टू टाइम अपनी बाइकों को अपग्रेड करता रहता है। कुछ ना कुछ ये लोग नया अपडेट देते रहते हैं। ये चीज़ दोस्तों मैंने नोटिस किया है। अब दोस्तों आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि भाई Yamaha की R15 version 5 ठीक है, आर एन फाइव की V5 जो है इंडियन मार्केट में कब तक आ सकती है और कब तक इसे इंडियन मार्केट में लेकर आने वाली है। सबसे पहले तो आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, इसमें अभी वर्जन 4 अवेलेबल है, बट अब जो आएगी वो वर्जन 5 रहेंगी। उसमें कंपनी क्या कुछ नया लेकर आने वाली है, यही चीज़ मैं आपको स्पीड में बताने वाला हूँ। I hope video आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इम्पोर्टेंट होने वाली है। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के चेंजेस के बारे में कि कंपनी इसमें क्या कुछ नया लेकर आ सकती है। ये आपका बहुत बड़ा सवाल होगा। देखिए दोस्तों, फिलहाल Yamaha की तरफ से कोई ऑफिशियल न्यूज़ तो नहीं है कि कंपनी यही चेंज कर रही या फिर यही ला रही है। र्यूमर्स के मुताबिक सबसे बड़ा चेंज होने वाला है वो होने वाला दोस्तों इस बाइक की लुक एंड डिजाइनिंग में। दोस्तों आपको बता दूं, Yamaha एक ऐसा ब्रांड है जो जब अपनी बाइक में अपडेट लाता है, खासकर R15 सीरीज में R15 version 1 and version 4 तक उठा लीजिए, कंपनी ने हर बार इसका लुक एंड डिजाइन चेंज किया है। चाहे तो V3 या V4 का कंपेयर कर लीजिए तो जाहिर सी बात है कि अगर कंपनी वर्जन 5 लाएगी तो उसमें आपको नया लुक एंड नया जो डिजाइन है दोस्तों वो आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। ये एक सबसे पहला जो अपडेट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों आपको बता दूं बहुत ही premium और बहुत अच्छा डिजाइन होने वाला है। डिजाइन कैसा रहेगा आपको मैं बता दूं दोस्तों, अभी जो बाइक का अपडेट है जो कि इनकी आर वन सेवन इंस्पायर्ड है, बट कंपनी अब जो अपडेट देगी वो इंस्पायर्ड होने वाली है वो आर वन एम से। अगर आपने एम नहीं देखी तो एक बार आप गूगल करके जरूर देख लीजिएगा। ठीक, दूसरा नेक्स्ट जो अपडेट आएगा इस बाइक में वो आने वाला है दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर में। अब आपको बता दूं दोस्तों, अभी फिलहाल आर वन फाइव सीरीज में आपको फुल्ली जो है डिजिटल मीटर आपको देखने को मिल रहा है, आता है, ठीक है। लेकिन जो आर एन फाइव एम सीरीज आती है उसमें आपको फुल्ली जो है TFT डिस्प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों आपको मैं क्लियर करना चाहूंगा कि कंपनी अब इसमें चेंज करेगी और इसमें जो आप लोगों को नया वाला जी आपको बता दूं, नया वाला जो है यहाँ पे आपको T F T display R one five V four में भी आपका वी फाइव में भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी जो नया अपडेट है दोस्तों आपको इस बाइक में मिलने वाला है। बात कर ले दोस्तों इसके नेक्स्ट अपडेट के बारे में तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के टेल लाइट में आपको बता दूं कंपनी इसकी जो ट्रेल लाइट है दोस्तों इसमें भी चेंज करने वाली है।
जी हाँ दस लाइट आपको बिल्कुल नया एंड फ्रेश टेल लाइट आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। हालाँकि दोस्तों मुझे उम्मीद है कि कंपनी जो टेल लाइट देगी वो ज़्यादा बेहतर देगी। As compared version three and version four तो ये भी एक नया बिट दोस्तों आपको इस बाइक पे देख ले वो मिलेगा। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है। दोस्तों इस बाइक के इंडिकेटर में देखिए आर एन फाइव में आपको जो इंडिकेटर है दोस्तों आपको एलईडी नहीं मिलते, ठीक है आपको LED indicator R one five M series में मिलता है तो कंपनी दोस्तों आपको बता दूँ यहाँ पे चेंजेस करेगी और चेंजेस करने के बाद जो है इसमें आप लोगों को फाइनली आपको बता रहा हूँ, अब फाइनली इसमें दोस्तों आपको एलईडी जो इंडिकेटर है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। एक नया बिट दोस्तों कंपनी यहाँ पे ऑफर करेगी। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों, इस बाइक के सस्पेंशन में आपको मैं क्लियर कर दूँ, अभी इस बाइक में आपको जो सस्पेंशन देखने को मिल जाता है वो आपको ना दोस्तों टेलीस्कोपिक यूएसडी फॉर सस्पेंशन मिलता है। बट दोस्तों कंपनी यहाँ पे अपग्रेड करने वाली और आपको बता दो इसमें जो सस्पेंशन आते हैं अब वो सस्पेंशन आपको फाइनली दोस्तों आपको बता दूँ, ये मतलब ये एडजस्टेबल वाले सस्पेंशन आपको मिलेंगे तो ये भी एक नया ब्रेड दोस्तों आपको इस बाइक में मिलने वाला है। नेक्स्ट अपडेट होगा इस बाइक के ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन में। अब देखिए आप भी जानते हैं भाई, मैं भी जानता हूं कि कंपनी अगर इतना सारा अपडेट दे रही है तो जाहिर सी बात है नया ग्राफिक एंड जो नया कलर ऑप्शन है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। अब दोस्ती एक कलर ऑप्शन कैसा होगा, क्या होगा वो तो आने के बाद ही पता चलेगा, बट जैसा भी ग्राफिक कंपनी देगी बेहतर ग्राफिक आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो ये भी एक जो नया अपडेट सो आपको इस बाइक में मिलने वाला है। दूसरे उसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों एसके ब्रेकिंग में देखने को मिलेगा। अभी इसमें आपको dual channel anti lock braking system मिलता है जो काफी बेहतरीन तरीके से चलता है। फिर भी कंपनी इसे और भी बेहतरीन करेगी ऐसी उम्मीद है। ऐ सारे अपडेट कंपनी की ओर से आपको देखने को मिलेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।